हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम NADEEM HAIDAR है और इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे AMERICAN CONVENTION ON THE HUMAN RIGHT। तो AMERICAN CONVENTION जो है ये एक रीजनल कन्वेंशन है। तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ यूरोपियन कन्वेंशन के ऊपर। तो यूरोपियन कन्वेंशन के अंदर, उसके अंदर ही मैं समझा चुका हूँ कि जो रीजनल कन्वेंशन है उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, आखिर क्यों ये रीजनल बेसिस पे जो है कन्वेंशन की गई ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड, और रीजन का मतलब क्या है मैं उसमें बता चुका हूँ, तो आप उसको रेफ़र कर सकते हैं एक बार। तो अब बात करते हैं AMERICAN CONVENTION की। तो देखिए, AMERICAN CONVENTION ON HUMAN RIGHT ये भी जैसे कि एक रीजनल कन्वेंशन है। तो जो AMERICAN CONVENTION है ये बात करती है उन लोगों के ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड जो कि जो पीपल हैं किसके, ओ ए एस के, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट्स के जो पीपल हैं, लोग हैं, उनके ह्यूमन राइट्स के बारे में ये कन्वेंशन है। और ये कन्वेंशन जो अडॉप्ट की गई थी ये ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 1969 में अडॉप्ट की गई थी, साइन की गई थी। हालांकि ये जो इफेक्ट में आई थी ये कन्वेंशन, ये जुलाई 11 जुलाई 1978 के अंदर आई। और इस कन्वेंशन का अगर दूसरे नाम की बात करें तो इस कन्वेंशन को Pacta of San Jose de Costa Rica भी कहते हैं। तो अमेरिकन रीजन के जो स्टेट थे, organisation of American state O S के, उसमें 32 मेंबर थे। उनमें से जो 21 मेंबर थे, ट्वेंटी नम-, 21 जो स्टेट थे, जो कंट्रीज़ थी, उनके द्वारा ये जो है अडॉप्ट की गई, साइन की गई, उनके द्वारा ये रेटिफाइड की गया ये कन्वेंशन। तो इस कन्वेंशन में भी, जो AMERICAN CONVENTION है, इसमें भी यही था कि जितने भी जो स्टेट, जो पार्टीज़ थे इस कन्वेंशन के, तो उनके अगर पीपल के जो लोग हैं, मतलब जो लोग हैं, उनके अगर किसी भी ह्यूमन राइट का, जो कि इसके अंदर मेंशन है इस कन्वेंशन के अंदर, उसका अगर वॉयलेशन होता है तो वो यहाँ पर पिटीशन फाइल कर सकते हैं। देखिए, स्टार्टिंग में अगर बात करें तो इस कन्वेंशन के अंदर सिर्फ जो सिविल और पॉलिटिकल राइट्स हैं, सिर्फ वो ही इंट्रोड्यूस किए गए थे, वो ही बताए गए थे। जैसे कि मैं कुछ बता देता हूँ आपको, जैसे कि इसमें राइट टू ह्यूमन ट्रीटमेंट ये किया गया, राइट टू लाइफ ये इन्वॉल्व किया गया, freedom from slavery, right to personal freedom, right to fair trial, ये ट्रिब्यूनल और कोर्ट से रिलेटेड है कि वही नेचुरल जस्टिस पे बिहाफ पर, और freedom from ex post facto laws, ये जो पीनल लॉज होते हैं उन पर रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट वाले उसके बारे में बात कर रहा है, और right to privacy, right freedom of religion, freedom of expression, right to reply, Right of families, right to name, right of the children, right to nationality, right to property. तो ये कुछ इसके जो है राइट्स हैं जो कि सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स हैं। तो इस पे वैसे भी अगर आप देखेंगे तो सिविल एंड पॉलिटिकल कॉन्वेनेंट पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो उसमें जितने भी राइट्स हैं आप वो कह सकते हैं, मतलब काफ़ी सिमिलर सिमिलर ही हैं अगर देखा जाए तो वो सारे राइट्स जो है इसके अंदर इन्वॉल्व किए थे। मतलब इसमें सबसे पहले सिर्फ सिविल और पॉलिटिकल राइट्स जो है वो ही इन्वॉल्व किए गए थे। हालाँकि बाद में 1988 में जाकर इसमें जो एडिशनल कुछ प्रोटोकॉल्स भी इन्वॉल्व किए गए, जो मतलब कि इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट है, उनको भी फिर ऐड किया गया। और जो इकोनॉमिकल, सोशल और कल्चरल राइट्स हैं उनमें जो आएगा वो राइट टू वर्क आएगा। कुछ राइट्स के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे राइट टू वर्क आएगा, trade union right, right to health होगा, राइट टू सोशल सिक्योरिटी होगा, right to food, right to healthy environment, right to education, right to benefit of culture, right of children. तो इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल जो राइट हैं वो भी बाद में इसमें जाकर इन्वॉल्व किए गए। तो अब आप करंट बेसिस पे कह सकते हैं, करंट में अगर बात करें तो AMERICAN CONVENTION के अंदर दो टाइप के जो ह्यूमन राइट्स हैं, एक तो सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स को मिलकर बना हुआ है और दूसरा इकोनॉमिकल, इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल राइट्स जो हैं, ये दोनों को मिलकर जो है AMERICAN CONVENTION में राइट दिए हुए हैं। तो इस कन्वेंशन के अंदर जो ये मैंने राइट्स बताए हैं, तो ये कहा गया है कि जो भी पार्टी, जो भी स्टेट जो है इस कन्वेंशन के पार्टी होंगी, जो भी कंट्रीज़ इस कन्वेंशन की पार्टी होंगी, उन सभी को ये राइट्स जो हैं अपने लोगों पर, अपने स्टेट में जाकर, अपने डोमेस्टिक लॉज में या फिर जो अदर लॉज हैं उनमें इनको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। और ये जो राइट मिलेंगे लोगों को किसी भी स्टेट के जो पार्टी हैं वो बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के मिलना चाहिए, किसी भी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, रेस के या कलर या सेक्स या लैंग्वेज या रिलीजन या पॉलिटिकल या फिर नेशनल, सोशल, इकोनॉमिक, किसी तरह का भी मतलब कि कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। उनके बिहाफ पर सबको ये राइट मिलेंगे। अब बात करते हैं क्या इन राइट्स पर किसी तरह की रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है। हाँ बिल्कुल, इन राइट्स पर जो है रिस्ट्रिक्शन लगाई जा सकती है, इन राइट्स को सस्पेंड किया जा सकता है, रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, अबोलिश किया जा सकता है। अगर कोई भी पब्लिक डेंजर है या ने, जो नेशन है उसकी सिक्योरिटी को किसी तरह खतरा है, थ्रेट है, या वॉर के टाइम पर भी ये जो राइट्स हैं इनको रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, उनको हटाया जा सकता है, सस्पेंड किया जा सकता है। जबकि हमने अगर देखा, आपको याद होगा कि जब हमने यूरोपियन कन्वेंशन की बात करी थी तो यूरोपियन कन्वेंशन में मैंने आपको बताया था कि उसमें कुछ राइट्स ऐसे ऐसे हैं कि वॉर के टाइम पर भी या फिर किसी भी तरह के पब्लिक डेंजर या नेशन को थ्रेट है उसके पीस और सिक्योरिटी के लिए, तब भी कुछ राइट्स को जो है सस्पेंड नहीं किया जाएगा, अबोलिश नहीं किया जाएगा, ख़त्म नहीं किया जाएगा। पर इसके अंदर, इस कन्वेंशन के अंदर ये है कि इन राइट्स को बिल्कुल कराया जा, कर जा, कराया जा सकता है, सस्पेंड किया जा सकता है।
पर देखिए कंडीशन वही है कि जो इस कन्वेंशन के जो पार्टीज़ हैं, जो स्टेट, उनको पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा कि क्यों वो इसको मतलब कि जो सस्पेंड किए जा रहे हैं उसकी स्टेट में, उस कंट्रीज़ में, उस कंट्री में वो राइट्स क्यों सस्पेंड किए जा रहे हैं, उसका रीज़न बताना पड़ेगा और इन्फॉर्म करना पड़ेगा उसके बारे में कि वो सस्पेंड कर रहे हैं। AMERICAN CONVENTION में एक राइट दिया गया अबोलिश ऑफ डेथ पेनल्टी, तो मतलब कि किसी भी पर्सन को किसी तरह की कोई डेथ पेनल्टी नहीं दी जाएगी। पर इसमें भी ये चीज़ कही गई है कि अगर कोई मोस्ट सीरियस टाइप का क्राइम है, हुआ है, तो उस केस में पर्सन को डेथ पेनल्टी दी जा सकती है। देखिए एक इम्पोर्टेंट फीचर जो है इस कन्वेंशन का, AMERICAN CONVENTION का, ये भी है कि इसमें जो है मतलब कि राइट भी दिया हुआ है इंडिविजुअल को और साथ-साथ ड्यूटी भी है उसकी। तो ये इंडिविजुअल के राइट और ड्यूटी दोनों की बात करता है। और देखिए जो मेन इसका फोकस है AMERICAN CONVENTION का, वो जो भी स्टेट्स हैं, जो पार्टी हैं इस कन्वेंशन के, उनके जो पीपल हैं, उनके जो लोग हैं जो उस, उस स्टेट में रह रहे हैं, उन इंडिविजुअल राइट्स के बारे में ये बात करता है, उनकी इंडिविजुअल ड्यूटी के बारे में बात करता है। अगर उनकी जो इंडिविजुअल राइट का किसी तरह का वॉयलेशन होता है तभी वो पेटिशन फाइल कर सकते हैं। जबकि यूरोपियन कन्वेंशन में हमने क्या देखा कि स्टेट के, अगर स्टेट जो है एक स्टेट दूसरे स्टेट का कोई वॉयलेंस करता है ह्यूमन राइट का लोगों का, तो उस केस में एक स्टेट दूसरे स्टेट पर जो है पेट के लिए जो है ये पेटिशन फाइल कर सकता है कि दूसरा स्टेट जो है मेरे लोगों का या हमारे यहाँ का जो है ह्यूमन राइट्स का वॉयलेशन कर रहा है, या जो प्रोविज़न दिए हुए हैं उसके अंदर कन्वेंशन के अंदर उनका वॉयलेशन कर रहा है, तो उससे रिलेटेड था यूरोपियन कन्वेंशन जो था। और AMERICAN CONVENTION की अगर बात करें तो यहाँ पर AMERICAN CONVENTION में स्टेट से रिलेटेड जो है ये एक ऑप्शनल है। मतलब यहाँ पर ये है कि अगर एक स्टेट दूसरे स्टेट के कोई जो कन्वेंशन में जो प्रोविज़न दिए हुए हैं इसमें AMERICAN CONVENTION में उनका वॉयलेशन करता है, तो उस केस में अगर दोनों स्टेट चाहेंगे तभी उस पेटिशन को फाइल किया जाएगा और जो मशीनरी है वो पहले देखेंगे कि वो कॉम्पिटेंट है या नहीं पेटिशन, उसके बाद ही उस पेटिशन को वो रिसीव करेंगी। अब बात करते हैं AMERICAN CONVENTION की मशीनरी के बारे में, तो इसकी दो मशीनरी है, Inter American Commission on Human Right और दूसरा है Inter American Court of Human Right. तो जो इंटर अमेरिकन कमीशन की सबसे पहले बात करें तो इंटर अमेरिकन कमीशन जो है ये क्वासी जुडिशियल बॉडी है जो कि ओ ए एस मतलब कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अमेरिकन स्टेट जो हैं उनके द्वारा ये इस्टेब्लिश की जाएगी। मतलब जितने भी जो मेंबर हैं, जो स्टेट्स हैं, जो पार्टी हैं इस कन्वेंशन, AMERICAN CONVENTION के, उनके द्वारा जो है ये बॉडी इस्टेब्लिश की जाएगी और इसमें सात मेंबर होंगे। और देखिए इसका काम वही होगा कि अगर किसी भी इंडिविजुअल का, किसी भी स्टेट के, किसी पार्टी के इंडिविजुअल का किसी तरह का कोई वॉयलेशन हो रहा है ह्यूमन राइट का, जो कि इसके इस कन्वेंशन के अंदर मेंशन है, तो उस केस में वो पर्सन जो है पेटिशन फाइल कर सकता है और कमीशन ये रिसीव करेगा वो पेटिशन। और खाली एक पर्सन इंडिविजुअल ही नहीं, कोई ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स हैं वो भी, या फिर कोई एनजीओ है वो भी, या फिर कोई भी मेंबर स्टेट भी इसमें पेटिशन फाइल कर सकता है। पर जैसे मैंने आपको बताया कि मेंबर स्टेट के लिए जो है ये एक ऑप्शनल है। दूसरी मशीनरी का बात करें तो दूसरी मशीनरी मैंने आपको बताया जो अमेरिकन कोर्ट्स हैं, इंटर अमेरिकन कोर्ट, तो ये जो इंटर अमेरिकन कोर्ट है ये ऑटोनोमस बॉडी है, मतलब इस पर किसी तरह का जो ओ एस है उनका कोई अधिकार नहीं है या उनके द्वारा ये इस्टेब्लिश नहीं किए गए हैं। पर जो इंटर अमेरिकन कोर्ट है इनका काम भी यही है, ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड है, उसके प्रोटेक्शन से रिलेटेड, जो जो इस कन्वेंशन के अंदर जो दिए हुए गए हैं ह्यूमन राइट्स, तो अगर उस पर किसी किसी पर्सन का, किसी इंडिविजुअल का, किसी ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल का, किसी एनजीओ का या फिर किसी भी स्टेट मेंबर का किसी तरह का कोई वॉयलेशन होता है ह्यूमन राइट का, तो वो पेटिशन फाइल कर सकते हैं। तो जो अमेरिकन कोर्ट है मैंने आपको बताया, ये इनका दोनों तरह का काम, ये एडवाइस भी प्रोवाइड कर सकते हैं कि अगर ह्यूमन राइट के उसके डेवलपमेंट से रिलेटेड, उसके प्रमोशन के रिलेटेड या उसके प्रोटेक्शन से रिलेटेड ये एडवाइस भी प्रोवाइड कर सकते हैं। और या फिर अगर किसी भी तरह का कोई भी विवाद आता है, किसी तरह का कोई वॉयलेशन से रिलेटेड कोई केस आता है, तो उसको भी ये सुनेंगे। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। Thank you very much. Hello friends, मेरा नाम NADEEM HAIDAR है और इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे AMERICAN CONVENTION।